uttarapradesh के समस्त स्टूडेंट्स अपने प्रमोशन की खबर को सुनने के बाद बड़ी संख्या में ये जानने के लिए उत्साहित हैं कि यदि हमें प्रमोट किया जाता है तो हमें मार्क्स किस टाइप से प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ साथ हमारा जो रिज़ल्ट होगा वो University की तरफ से कब तक घोषित किया जाएगा। इसके साथ साथ और भी कई सारे क्वेश्चंस यहाँ पर किए जा रहे हैं, क्या फाइनल ईयर के छात्र जो हैं वो प्रमोट हो पाएंगे। इन सभी बातों के बारे में यदि आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाली है। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक बार गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कॉलेज University exam इसके साथ साथ रिजल्ट से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि स्टूडेंट्स को जो मार्क्स हैं वो किस टाइप से प्रमोट किए जाएंगे। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे, नहीं होंगे विश्वविद्यालय की परीक्षाएं, 48 लाख विद्यार्थी होंगे प्रमोट। तो फिलहाल अभी कमेटी की तरफ से या फिर यहाँ पर शासन की तरफ से ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है कि स्टूडेंट्स को किस टाइप से प्रमोट करने के बाद उनके जो मार्क्स हैं वो उन्हें किस टाइप से दिए जाएंगे। इसमें अभी फाइनल डिसीजन नहीं हो पाया है, लेकिन यहाँ न्यूज़ के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको किस टाइप से प्रमोट किया जा सकता है। सबसे पहले आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते होंगे, कमेटी को प्रमोशन के सामान्य विकल्प सुझाने को कहा गया है। जी हाँ दोस्तों, जो फाइनल डिसीजन होगा वो 2 जुलाई को ही यहाँ पर पता चल पाएगा कि कौन से स्टूडेंट्स को किस टाइप से प्रमोट किया जाएगा। इसके साथ ही आपके जो मार्क्स हैं वो किस टाइप से दिए जाएंगे। इसके साथ ही कमेटी ने मध्य प्रदेश सहित दूसरे राज्यों व आईआईटी एंड इसके साथ साथ अन्य संस्थानों के फॉर्मूले पर भी अध्ययन किया है। अभी यहाँ पर हाल ही में यूजीसी की तरफ से 50-50 प्रतिशत का एक फार्मूला आया था, जिसमें ये कहा गया था कि 50% जो मार्क्स होंगे आपके वो आपको आपके इंटरनल असेसमेंट के आधार पर दिए जाएंगे और इसके साथ साथ जो 50% मार्क्स होंगे वो आपको प्रीवियस क्लास या फिर प्रीवियस सेमेस्टर के मार्क्स के बेस पर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर uttarapradesh में ये फार्मूला भी लागू हो सकता है। इसके साथ साथ यहाँ पर और भी बच्चे चीज़ें बताई गई, परीक्षार्थियों को अंतिम परीक्षा के वेस्ट या फिर औसत के आधार पर अंक दिए जाएं, इस पर आगे फैसला होगा। जी हाँ दोस्तों, लास्ट एग्जाम जो आपके होते चाहे सेमेस्टर एग्जाम हो या फिर ईयरली एग्जाम हो, उनके औसत के आधार पर भी आपको जो मार्क्स हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जो स्टूडेंट्स यहाँ पर मार्क्स को लेकर कन्फ्यूजन में है कि उनके मार्क्स किस टाइप से दिए जाएंगे, तो इस पर आपको जो विस्तृत गाइडलाइंस जारी की जाएगी उसमें ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि किस टाइप से आपको जो मार्क्स हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि हमारा जो रिज़ल्ट होगा वो कब तक आ पाएगा। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही होगा, जिस टाइप से आपके एग्ज़ाम होते थे पहले, तो अलग अलग Universities के द्वारा अलग अलग डेट में आपके जो रिज़ल्ट होते वो अनाउंस किए जाते थे। अब इसी टाइप से जब प्रमोट करने का आदेश शासन की तरफ से आ जाएगा, यानी कि आधिकारिक घोषणा पत्र जारी कर दिया जाएगा, उसके बाद ये सभी Universities अपने स्टूडेंट्स का जो रिज़ल्ट है वो घोषणा पत्र के आधार पर तैयार करेंगे। उसके बाद समस्त यूनिवर्सिटीज़, जिस यूनिवर्सिटीज़ को प्रमोट करने का आदेश मिलेगा, उन यूनिवर्सिटीज़ का जो रिजल्ट होगा वो अलग अलग डेट में ही डिक्लेयर किया जाएगा। कोई भी स्टूडेंट्स ये ना सोचे कि जिस टाइप से सभी स्टूडेंट्स को एक साथ प्रमोट कर दिया है तो रिजल्ट भी एक साथ आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, ऐसा कुछ भी नहीं है। University जो है वो अपना रिजल्ट है वो अलग अलग डेट में अनाउंस करेंगी, जिसकी सूचना है और उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको लगातार हमारे चैनल पर दी जाएगी। चाहे आप Rohilkhand University के स्टूडेंट्स हों या फिर Lucknow University के स्टूडेंट्स हों या फिर अदर किसी University के स्टूडेंट्स हों, सभी University के रिजल्ट से संबंधित जो जानकारी है वो आपको लगातार प्रोवाइड की जाएगी। सो आप हमारे साथ इसी तरह से बने रहिएगा। इसके साथ साथ यहाँ पर काफ़ी बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं, क्या फाइनल ईयर के छात्र प्रमोट होंगे? जी हाँ दोस्तों, निश्चित रूप से फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को भी प्रमोट किया। तो सबसे पहले यहाँ पर जो प्रमोशन है वो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स का ही बनता है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता ही होगा कि जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स होते हैं उनका कोर्स समाप्त हो रहा होता है और उन स्टूडेंट्स को किसी अदर कॉलेज या फिर University में एडमिशन लेना होता है। यदि University के द्वारा या फिर फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को प्रमोट नहीं किया जाएगा तो उनके एडमिशन और ज़्यादा लेट हो जाएंगे। तो ऐसे में जो गवर्नमेंट है वो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को भी निश्चित रूप से प्रमोट करेगी। जो भी फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप अंडर ग्रेजुएट कोर्स के हों या फिर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के हों, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आपको भी निश्चित रूप से प्रमोट किया जाएगा। लेकिन जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है उसे यहाँ पर 2 जुलाई को आने वाली है, उसके आधार पर ही आपको जो कंफर्म न्यूज़ है वो अभी मिल पाएगी। इसके साथ साथ यहाँ पर और भी कई सारे स्टूडेंट्स के अलग अलग क्वेश्चंस आते हैं कि बीएड के स्टूडेंट्स प्रमोट होंगे या नहीं होंगे, इसके साथ साथ प्राइवेट कोर्स के स्टूडेंट्स प्रमोट होंगे। सो मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि बीएड के भी स्टूडेंट्स प्रमोट होंगे और यदि आप प्राइवेट कोर्स करना है तभी आपको प्रमोट किया जाएगा। इसमें ऐसी कोई भी परेशानी होने वाली बात नहीं है, सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर प्रमोट होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आप हमारे साथ इस तरह से बने रहिएगा। इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि अदर स्टूडेंट्स को भी इस बारे में जानकारी मिल सके। और दोस्तों इसी तरह से जुड़ी और भी लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.